मित्षा इंटर्यू अपिराशे सावड़िये तेमने सकते और यह हमारे लिए बहुत अच्छी पोजीशन है मैं मानता हूँ कि हम क्रिपूरा में हम अब तक का हमारा सबसे अच्छा परिणामी इस बाले कराएंगे तो यह अगर गट बंदन तै है तो जब गट बंदन इस तरह बन रहा है कि कॉंग्रेस लेफ पार्टी मतलब everybody get together to defeat BJP यह एक सोची समझी अगर रण नीती है तो क्या यह आप समझते हैं इसके लिए it's a big challenge for the BJP देखिए आप पत्रकार है इस लिए इस तरह से सूर्चरी समिता जी मैं मेरी पार्टी का कारे करता हूँ मैं इसको लग दुष्टी कौन से देखता हूँ मेरी पार्टी को इससे आत्मी स्वास बढ़ना चाहिए क्योंकि हम इतने ताकतवर हो गए हैं कि कोई अकिला लडना नहीं चाहता अगर ताकतवर हुए हैं तो हमने अत्मी स्वास के साथ जनता के बीच में जाना चाहिए और हमने 5 साल में जो करा है वह बताना चाहिए जो हमने बताया आज तक के चुनाव परिनाम के अंदर मैंने चार एलिया करी हैं तीन रोडसो करे हैं मैं आपको बताता हूं कि आज का रोडसो का जो द्रश्य मेंने दिखा है, मैं कई बार त्रिपुरा है, पार्टी अद्रिक से नाते भी आया हूँ, केंपेन में भी आया हूँ, गुरू मंत्री नाते भी आया हूँ, और चुनाव के बगर भी आया हूँ, वगर ऐसा द्रश्य मेंने मेरे जीवन में यह दिखा जी वो मैंने दिखा भीड बहुत थी लेकिन जो त्रिपुरा के जो लोग है वो अकसर कहते हैं कि जो लोगों की जो सोच है वो सेंटर लेफ्ट है ज्यादा तर लेकिन पिछले एलेक्शन में आपने चलो पल्टाई का जो नारा दिया था उसके बाद क्या आपको रखता है कि विश्वास अभी भी लोगों का आपकी पार्टी पर है दिखे चलो पल्टाई का नारा आप सरसरी तोर पर देख रहे हैं हमने सरकार बदलने के लिए चलो पल्टाई नहीं कहा था उख्यमंत्री बदलने के लिए चलो पल्टाई नहीं कहा था या पार्टी इन आम तोर पर सरकारी करमचारियों के लिए वामपंथी दलों से बहुत सारी अपेक्साय होती है यहाँ पर कई सालों से वामपंथी दल सरकार में था पाचवा पे कमिशन इनको तनख्वा में दिया जाता था हमने आने के बाद सात्वई पे कमिशन को देने का काम किया और बजेट भी अच्छे करे है फिसकल डेफिसेट बढ़ाये बगर तो रेवेंडिय जनरेट हुगी है इसके साथ साथ हमने हिंसा को समाप्त करने का वादा किया था और हमने हिंसा को समाप्त किया है हमने नसे के कार से के कारोपार पर बड़ी कठोरता से नकिल कसी है और इसका जनता में एक अच्छा मेसेज है और हम इस बार नारा लेकर आए हैं तृपूरा सांत हो चुका है तृपूरा में अब वाइलन्स नहीं है अब तृपूरा को सम्रूद्ध बनाने का समया आया है मोदी जी और मानिक सा की डबल एंजिन की सरकार ने वह वादे को पूरा करने के लिए भी अब तक बहुत कुछ किया है पहले विपलव देव जी ने किया अब मानिक साजी कर रहे हैं पर मोदी जी का जो केंद्र से घरीब कल्यान का थ्रस्ट है वो गाउं तक पर को लेट है अब मानिक जी और विपलव जी को आपने जो चेंज किया उससे एक इमेज भी जाता है कि कंट्रोल सब दिल्ली से होता है अब आप इसकी व्याख्या इस तरह से कर सकती है परन्तु ये पार्टी का सिस्टिम है और कंट्रोल करने के लिए कोई बढ़लाव नहीं होता है किसी भी कारेकरता का ज्यादा उप्योग करने के लिए बढ़लाव होता है तो कभी ने कभी कोई राज्ये से सेंटर में आता ही है आज हमने विपलाव देव जी को राज्ये सभा का मेंबर बनाए है हरियाना जैसे महतोपून राज्ये का प्रभारी बनाए है जो दिल्ली के मुहाने पर है और इसके साथ साथ राष्ट्य मंत्री भी बनाए है तो वो केंद्र की रादनीती में अपना अच्छे से योगदान दे रहें त्रिपूरा की रादनीती में भी मानिक साहजी के साथ रहकर उनको सवाहता करें तो इसको कोई इस प्रकार के द्रश्टी कौन से देखने की जरूरत नहीं है अख़ील भारतिय पाट्यों को जब राष्टी स्तर पर कारेकरताओं की जरूरत होती है तो स्वाभावी कूप से तारकरता को सेंटर पॉलिटिक्स में ले जाते हैं मैं मानता हूँ यह प्रमोशन है इसको और कोई दुरुष्टी से नहीं देखना जी प्रद्यूत जी जो है वो तिप्रामोथा की तरफ से वो बहुत किंग मेकर जैसे उनका इमेज बन गया है कि अगर हंग एसेम्बली होते हैं तो वो किंग मेकर बनेंगे मीडिया भी उनकी तरफ चलियो सिटी लिए थी बाहा बज़ों के पहले पूर्ण बहुमत से बारतिया जन्तापाटी की सरकार बन जाएगी। उत्तरपूर्वी राज्यों में दो और राज्यों में चुना हो रहे हैं। आपके साब से उन दोनों राज्यों में भी क्या ऐसे मुद्दे हैं जो आपको, you know, what you think is important? देखे, समग्र उत्तरपूर्व के अंदर, नरेंद्र मोदी जी के प्रदान मंत्री बनने के बाद, हमने उत्तरपूर्व को बदलने के लिए बहुत कुछ किया है। सबसे पहले उत्तरपूर्व के अंदर आजसानती हैं। कई सारे उग्रवादी संगठन थे, कई सारे उग्रवादी संगठन के साथ हमने समझोता किया है, बोडो लेंड का समझोता हुआ, आरवी जन जातियों के साथ समझोता हो गया हमारा, यहां पर थ्रिपूरा में भ्रू और रियंग, और 90 तरीके से 40,000 परीवार, 20-25 साल से ज्यादा समय से रहते थे उनको सेटल करकर बसाया गया यहां पर भी एनलेप्टी के साथ समझोता किया गया लगबग लगबग आठ हजार से ज्यादा आर्म्ड कैडरों ने आत्मसमर्पन करकर मेंस्ट्रिम में आना पसंद किया है तो जो उत्तरपुर्व को पहले सबी राज्यों में एरपोर्ट्स दिये गए यह एक एरपोर्ट था वहां क्रिपुरा जैसे राज्य में दूसरा भी हम बना रहे हैं तो धेर सारा विकास का काम नौर्थ इस्ट को इसे विकास से युक्त बनाने का काम प्रधान मंत्री जी ने का है और आठ साल के कम समय के अंतराल में प्रधान मंत्री जी स्वयम 51 बार नौर्थ इस्ट आये 51 टाइम आजादी से अब तक किसी भी प्रधान मंत्री की फ्रिक्वनसी नहीं रही है और हर 15 दिन में एक केंद्रिय मंत्री को कंपलसरी यहां ना है इसके साथ साथ को कोरोना के समय से जो परंपरा हुई है फ्री चावल देने की सबसे ज्यादा फाइदा अगर किसी एक सित्र को प्रतिसत आबादी के प्रतिसत में हुआ है तो नौर्थ इस्ट के अंदर है और आज नौर्थ इस्ट के गरिब को यह मालूम पड़ जाया है कि मेरे घर को कंप्लिट करने का काम नरेंद्र मो उसको प्रिजर्व करके रखना स्पेशली ट्राइबल एरियाज में यह बहुत एक सेंसिटिव मसला है तो मेघाले और नागलेंड में चुनाव होने वाले हैं वहां पर यह इशू उठ रहा है यह मगर उनको अब तो नौ साल में परिचे हो गया है मीडिया जो हमारे लिए अफ़ाय फिलाता था कि हम आएंगे तो आपके एडेंट्री चल जाए कि आपकी भासाय चली जाए बुटा मोदी जी के आने के बाद लोकल लेंग्विजी और स्ट्रेंदी हो गई और मजबूत हो गई प्राथमिक सिक्सा स्थानिय भासाओं में होने लगी है और इतना ही नहीं कई सारी बोलियां जैसे मनिपूरी है जैसे यहां की बोली है कई सारी बोलियों में भी सिक्सा का प्रचार प्रसार बढ़ने लगा है मोडो लेंड में भी उनकी भासा में प्राथमिक सिक्सा होने लगी है तो उनकी आइडेंट्री को और मुखर कर मद्बूत करने का क भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने किया एक भी राष्ट्य परवय ऐसा नहीं है जिसमें नौर्थ इस्ट के कलाकारों ने दिल्ली के प्लिट्फरम पर परफॉम नहीं किया है उनके लिए देश भर के अंदर स्विक्रितु बढ़ी है नरेंद्र मोदी जी के लिए कई पत्र रेलवे से उत्तर पूर्व को जोड़ दिया यह तो किया ही है प्रधान मंत्री जी ने वगर प्रधान मंत्री जी ने सबसे बड़ा काम अगर किया है तो उत्तर